Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग chapter number 9 pharmacy law and ethics का लास्ट लेक्चर, यानी कि लेक्चर नंबर थर्ड, जहां पे हम लोग पढ़ने वाले हैं national list of essential medicine. ठीक है, अगर आप लोगों ने फार्माकोलॉजी को अच्छे से पढ़ा होगा तो वहां पर मैंने इसका जिक्र किया हुआ है। ठीक है, कोई बात नहीं, जिनको नहीं पढ़ा या भूल गए हो तो यहां हम पूरा टॉपिक कवर करेंगे क्योंकि अपने सिलेबस में है प्रॉपर। तो देखो यहां पे मैंने साफ-साफ लिखा हुआ है इसीलिए कि अगर आप लोग, अ, फार्माकोलॉजी पढ़ रहे हो तो ऑलरेडी कवर्ड इन फार्माकोलॉजी, वहां पे थोड़ा सा बेसिक कवर किया है, देख सकते हो जाकर के चैप्टर 1 लेक्चर 2 में पॉइंट नंबर 10 जो डिस्कस कर रखा है। ठीक है, तो बहुत से लोगों को याद हो गया होगा, अरे हाँ सर ये तो पढ़ा था, है ना। और कुछ बच्चे कहते हैं सर एक्स्ट्रा पढ़ा दिया है, तो चीजें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं होती हैं। ठीक है, covered in pharmacology chapter 1 lecture 2 basic पढ़ा है वहां पर, यहां थोड़ा सा डिटेल लेंगे, थोड़ा डिटेल ज्यादा। ठीक है, क्या है national list of essential medicine, basic बता दूं मैं, सिर्फ एक लिस्ट है जो ऐसी दवाइयों की लिस्ट है जो बहुत ही ज्यादा इसेंशियल है, जरूरी है। जैसा छोटा सा बात बता दूं मैं, पैरासीटामोल है, एसिक्लोफेनिक है, या अपनी बेसिक दर्द, खांसी, जुकाम, बुखार की दवाइयां हैं, या कुछ और बीमारियां हैं जो आमतौर पर, अ, फैल जाती हैं कंट्री के अंदर, जैसे आ, डेंगू है, मलेरिया फैल जाता है, तो कुछ ऐसी दवाइयां हैं जिनको एक लिस्ट उनकी बना दी गई है और उनको नेशनल लिस्ट बोला गया है, देश की वो लिस्ट है। और Essential Medicine, इसी के ऊपर पूरा डीपीसीओ यानी कि ड्रग प्राइस कंट्रोल ऑर्डर लागू हो जाता है। इनके दवा दामों को कंट्रोल करके रखा जाता है, जिससे कि ये जो दवाइयां बहुत जरूरी हैं लोगों की पहुंच में एक सही दाम में रहे। बात समझ में आ गई? अब चलो करते हैं इसकी शुरुआत, कहां से क्या हो रही है थोड़ा सा समझते हैं। तो ये जिक्र हमने इस लेक्चर में भी कर रखा है, अब हम यहां से शुरुआत से करते हैं। The international conference, थोड़ा सा बैक चलेंगे, अगर हम लोग बात करें, एक कॉन्फ्रेंस हुई थी इंटरनेशनल लेवल पे, कॉन्फ्रेंस हुई थी on primary health care, primary basic सर्दी खांसी जुकाम बुखार जो बेसिक हेल्थ को लेकर के कॉन्फ्रेंस हुई 6 सितंबर से लेकर के 12 सितंबर 1978 में। ठीक है ना, कहां हुई थी? अल्मा आटा कजाकिस्तान में हुई थी, जहां पर एक्सप्रेसिंग the, ये एक्सप्रेस किया गया, ये जताया गया the need for urgent action, बहुत ज्यादा नीड है एक अर्जेंट एक्शन, तुरंत एक एक्शन लेने की जरूरत है बाय ऑल गवर्नमेंट्स ऑफ, है ना, वर्ल्ड, दुनिया की जितनी भी सरकारें हैं उनके द्वारा एक तुरंत एक्शन लेने की जरूरत है। All health and development workers, government के द्वारा, हेल्थ एंड डेवलपमेंट वर्कर्स के द्वारा, and the world community, world community के द्वारा, to protect and promote the health of all the people of the world. भाई ये दुनिया तभी है जब लोग हैं, लोग इस बात को समझते नहीं हैं।
ठीक है ना, लोग अपना अपना करते हैं। ये दुनिया बिना लोगों के दुनिया कहाँ रह जाएगी? ये आप किसी शहर में जाते हैं तो वहाँ पे लोग जब आपकी मदद करते हैं, हेल्प करते हैं, ठीक है, स्वस्थ लोग मिलेंगे वो ज्यादा अच्छा है कि वहाँ बीमार लोग मिलेंगे वो ज्यादा अच्छा है। तो देखो वो देखो है ना, तो कहीं ना कहीं एक कॉन्फ्रेंस की जा रही है, जो बड़े बड़े लोग हैं, पावर में लोग हैं, ठीक है, कॉन्फ्रेंस करके पूरी दुनिया के लोगों के हेल्थ के बारे में बात की जा रही है, है ना, क्योंकि आमतौर पे क्या जो इकोनॉमिकली वीक कंट्रीज वहाँ पे थोड़ा सी गरीबी है, ठीक है। फिर वहीं से एक बात निकल के आती है Essential Medicine। क्या है ये Essential Medicine? तो डिफाइन करेंगे बेटा, डेफिनेशन की रहेगी। Essential Medicine are those, यह वह दवाइयाँ हैं that satisfy the priority health care. Priority का मतलब मैंने वही बताया जो बेसिक अपना है, ठीक है, नीड्स ऑफ द पॉपुलेशन, किसी पॉपुलेशन की जो प्राइम, प्रायोरिटी हेल्थ केयर की नीड्स है ना, जैसे नॉर्मल, नॉर्मली क्या होता है आपने देखा ही होगा, सर दर्द है, खांसी जुकाम बुखार और कुछ आमतौर पे, आमतौर पे रहने वाली बीमारियाँ, उसके लिए जो दवाइयाँ इस्तेमाल होती है उसको एसेंशियल बोला गया है, ठीक है। किस आधार पे इसे सिलेक्ट किया जाता है, तो they are selected based on, किस मेडिसिन को हम बोलेंगे एसेंशियल है, डिजीज प्रिविलेंस, प्रिविलेंस मतलब फैलाव, कौन सी बीमारी आमतौर पर फैली रहती है, हर कंट्री अपना अपना देखेगी, ठीक है, कि कौन सी बीमारी आमतौर पर इस कंट्री में रहती है, तो उस बीमारी को ठीक करने के लिए जो दवा होगी वो एसेंशियल कहलाएगी। एविडेंस ऑन एफिकेसी, जो दवाई हम चूज कर रहे हैं उसका सबूत होना चाहिए, एविडेंस होना चाहिए एफिकेसी को लेकर के कि हाँ वो इफेक्टिव है, ठीक है। सेफ्टी, ठीक है, evidence on efficacy, evidence on safety, वो सेफ होनी चाहिए, एंड कंपैरेटिव कॉस्ट इफेक्टिवनेस, दूसरी जो मेडिसिन है जो उसी बीमारी को ठीक करती है उसके मुकाबले में कॉस्ट इफेक्टिव होना चाहिए, सस्ती भी होनी चाहिए। ये सब चीजें जब किसी दवाई पर लागू होती है तो वो क्या बन जाती है, Essential Medicine बन जाती है। बात समझ में आ गई? तो कहीं ना कहीं सिंपल सी बात है, एक बार टॉपिक दिमाग में सेट हो जाएगा, फिर इसे बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो Essential Medicine are intended to be always available. जो Essential Medicine होती हैं वो इस, uh, इंटेंडेड, उनकी जो एक तरह से प्रायोरिटी रहती है कि वो हमेशा अवेलेबल रहें, ठीक है। कहाँ अवेलेबल रहे? In functioning health system in adequate amount, वो हमेशा अवेलेबल रहनी चाहिए एक फंक्शनिंग हेल्थ सिस्टम, जो एक हेल्थ सिस्टम फंक्शनिंग है, जैसे कि नॉर्मल जो हमारे होते हैं ना हॉस्पिटल्स वगैरह होते हैं, जो सरकारी अस्पताल वगैरह हैं, ठीक है, और इन एडिक्वेट अमाउंट, और पर्याप्त मात्रा में होना चाहिए। ये नहीं कि भाई अच्छा सबको पता है, जैसे आप जिस डिस्ट्रिक्ट में हैं उस डिस्ट्रिक्ट की पॉपुलेशन के बारे में सबको पता है, सरकार के पास उसका डाटा है, तो उसके हिसाब से वो दवाइयाँ वहाँ अवेलेबल करवाएगी सरकार, ठीक है ना। In the appropriate doses form, और डोज फॉर्म भी सही होनी चाहिए। मान लो एक 50 एमजी की दवा या 100 एमजी की दवा सबसे ज्यादा बिकती है, तो 50 एमजी या 100 एमजी की होनी चाहिए, 500 एमजी 1000 एमजी के क्या फायदा रख करके। तो डोज की जो फॉर्म है, अच्छा ये तो हो गया उसकी स्ट्रेंथ, सॉरी मैंने स्ट्रेंथ की बात बोल दी, डोज की फॉर्म का, कहा जाए तो जिस रूप में टैबलेट या सिरप, कैप्सूल, किस रूप में उसका डोजेज रूप जो सबसे ज्यादा चीप और बेस्ट है वो अवेलेबल हो, विद एश्योर्ड क्वालिटी, और जो डोजेज फॉर्म अवेलेबल हो उसकी क्वालिटी एश्योर्ड हो। एश्योर्ड मतलब एक तरह कहते हैं निश्चिंत, एकदम बढ़िया क्वालिटी का होना चाहिए, ठीक है। एट द प्राइस, और उस प्राइस पर हो the individual and the community can afford, कि वहाँ पे कोई एक इंसान या पूरी जो कम्युनिटी है वो उस प्राइस को अफोर्ड कर सके। बात समझ में आ गई? तो essential medicine intended to be always available, ठीक है। जो इंटेंट होती है कि एक होता है ना कि उसकी क्या इंटेंशन है, मंशा। जो Essential Medicine की मंशा है कि वो हमेशा अवेलेबल रहे। थोड़ा सा लिखने का तरीका होता है इंग्लिश का ये, ठीक है, <laughs> तो इस तरह लिखा जाता है ये। तो किस बेस पे सेलेक्ट की जाती है, क्या होती है, तो बेटा ये तीन पॉइंट तो आपको जब भी आप Essential Medicine के ऊपर टॉपिक आएगा तो भले एक बार को ये ना दो, डेफिनेशन क्या है, किस बेस पे सेलेक्ट किया जाता है, ठीक है, क्या उसकी इंटेंशन है, ठीक है, या क्या पर्पज है, तो ये पर्पज है उसका। बात समझ में आई? तो ये सारी बातें चल रही हैं हमारी, यहाँ पर मीटिंग वगैरह हो रही है हमारी, ये सब बातें चल रही हैं कि हाँ Essential Medicine ये सब इस तरह से रहेंगी। इन सब चीजों को देखते हुए द डब्ल्यू एच ओ मॉडल, जो डब्ल्यू एच ओ ने अपनी एक model list of Essential Medicine release कर दी उसने, ठीक है, अपने हिसाब से उसने एक model list of Essential Medicine is a list of Essential Medicine created by World Health Organization, W H O के द्वारा एक मॉडल लिस्ट तैयार की गई, which serve as the guide for the development of national and institutional Essential Medicine list. ठीक है, जो उसने लिस्ट तैयार की उस लिस्ट के आधार पर जो जो नेशनल लेवल पे हर कंट्री जो है अपनी नेशनल, अ, जो है Essential Medicine list बनाएगी, या कोई इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट मतलब हॉस्पिटल है या कोई संस्थान है, वो अपना क्या बनाएगा, अ, एसेंशियल लिस्ट की एक लिस्ट तैयार कर लेगा। ठीक है, it is updated and revised every 2 years. ठीक है, ये जो Essential List of Medicine है डब्ल्यू एच ओ की, ये हर 2 साल में क्या होती रहती है, रिवाइज होती रहती है by the W H O expert committee on selection and use of medicine. ठीक है ना, जो एक डब्ल्यू एच ओ की एक्सपर्ट कमेटी होती है, ठीक है, वो हर 2 साल में इसको रिवाइज करती रहती है। The list was first published in 1977। ये बेटा देख रहे हो, 2 साल में रिवाइज होना, 1977 में पहली लिस्ट आना, these are the MCQs, MCQ के क्वेश्चन हैं ये आपके, ठीक है। फिर बता रहा हूँ मैं, ये आपके एमसीक्यू क्वेश्चन रहेंगे, आपके, अ, d pharm के एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, आपके exit exam में पूछे जा सकते हैं। फिर कह रहा है सिंस 2007, 2007 से, ये भी एक सवाल हो जाएगा, a separate list of children, बच्चों की भी एक फिर अलग लिस्ट तैयार की गई, अप टू 12 ईयर, 12 साल तक के बच्चों की एक अलग एसेंशियल लिस्ट तैयार की गई, ठीक है। अ, W H O model list of Essential Medicine for children, बच्चों के लिए अलग से एक आई, हैज बीन ब्रॉट आउट। तो 2007 से 12 साल तक के बच्चों के लिए भी एक अलग लिस्ट तैयार होना शुरू हो गई।
इनिशियली शुरुआत में one nine, uh, in nineteen seventy seven, sorry, शुरुआत में 1977 में यानी कि 1977 में the W H O essential medicine list has 204 molecule, यानी कि एक 204 मॉलिक्यूल थे उसके अंदर, या यूँ कह लो कि केमिकल्स थे या मेडिसिन थी। And the current is the twentieth list, 2017 में जो है ट्वेंटियथ लिस्ट आई है, विच हैज 433 मेडिसिन। उसके अंदर कितनी मेडिसिन हैं? 433 मेडिसिन हैं, इंक्लूडिंग 25 फिक्स्ड डोज ड्रग कॉम्बिनेशन। तो 25, अ, फिक्स्ड डोज ड्रग कॉम्बिनेशन यानी कि 25 दवाइयाँ ऐसी हैं जिनका, अ, दो दवाइयाँ मिल करके एक टैबलेट कैप्सूल बनाते हैं हम लोग, जिसके अंदर दो ड्रग्स को मिला दिया जाता है, तो उसको कहते हैं फिक्स्ड डोज ड्रग कॉम्बिनेशन, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक पैरा आप लोगों को और ऐड करना है, ठीक है, जो यहाँ पर मिस हो गया है, मैं नोट्स में ऐड कर दूँगा। नोट्स आप जब डाउनलोड करेंगे ना लिंक से, अ, इसी लेक्चर के लिंक में, लेक्चर का जो डिस्क्रिप्शन रहता है वहाँ लिंक रहता है, सबको पता है ना। तो उसमें नो क्या ऐड करना है, ज्यादा कुछ नहीं ऐड करना, वो बता दूँ मैं क्या चीज ऐड होगी असल में। आ, है क्या यहाँ पर एक्चुअली बुक से जहाँ से देखा था तो वहाँ पर जो बुक थोड़ी पुरानी थी, latest twenty third essential medicine list release की जा चुकी है, ठीक है, ट्वेंटी थर्ड जुलाई 23 में, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि, हम्म, यहाँ पे एक बात लिखी हुई थी ना, कहाँ गया, ओके, हम्म, ट्वेंटियथ वाला यहाँ पे कहाँ गया, अपडेटेड अपडेटेड कम्युनिटी सिलेक्शन, ठीक है, फर्स्ट यहाँ पे 1977 में आया है, यहाँ पर ये आ गया, ओके, 2017 में ना, करंट इज ट्वेंटियथ लिस्ट, यहाँ पे क्या मेंशन किया है, ट्वेंटियथ लिस्ट। तो एक्चुअली है क्या, अब क्या है हमारे पास, अ, जुलाई 23 में फिर से इसको रिवाइज किया जा चुका है और ये ट्वेंटी थर्ड लिस्ट है। अब यहाँ से अंदा-, अंदाजा लगा सकते हैं हम लोग, ठीक है ना, वो ट्वेंटियथ थी, 17, फिर 2 साल, फिर 2 साल करके, तो twenty third essential medicine list जुलाई 23 में रिलीज हो चुकी है। और नाइन्थ बच्चों की कब रिलीज हुई थी, 2007 में, और नाइन्थ जो ईएमएल फॉर चिल्ड्रन, ये मैं ऐड कर दूँगा नोट्स के अंदर, ठीक है ना। अभी फिलहाल आप लोग इसको ध्यान रखेंगे, ये आपका लेटेस्ट है, तो आपका very important for MCQ purpose, very important for MCQ purpose, क्योंकि दिस इज द लेटेस्ट। ये अभी आपका क्या है, लेटेस्ट है। ईएमएल जो लेटेस्ट आ रखा है वो ट्वेंटी थर्ड जुलाई 23 में ट्वेंटी थर्ड वाला आया है, नंबर याद रखेंगे। और नाइन्थ ईएमएल फॉर चिल्ड्रन वो रिलीज कर दी गई है। क्लियर है बातें, ठीक है। तो ये पैरा यहाँ मिस है, इसको मैं नोट्स में ऐड कर दूँगा, ओके। तो impact of essential medicine, essential medicine का जो ये लोग लेके आए हैं, इसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा, मतलब जो अगर हम देखें तो क्या इंपैक्ट है इसका। तो इंपैक्ट की अगर हम बात करें तो इससे क्या होगा, बेटर हेल्थ केयर, जाहिर सी बात है लोगों की जो हेल्थ केयर, हेल्थ की जो देखरेख है, हेल्थ केयर है, वो काफी अच्छी हो जाएगी। Better drug management and health outcome. अब हमको पता है कि ये सिलेक्टेड मेडिसिन ही हैं, ठीक है ना, जिनका मैन्युफैक्चरिंग करनी है बहुत ज्यादा या प्रोवाइड करवाना है, और हेल्थ आउटकम ज्यादा अच्छे होंगे। क्यों? क्योंकि जो दवाइयां जरूरी हैं वो पर्याप्त मात्रा में मौजूद है, ठीक है ना। बात समझ में आ रही? हेल्थ आउटकम क्यों ऐसा हो पा रहा है? क्योंकि उनका प्रोक्योरमेंट, उनका दवाइयों को प्राप्त करना, उनका स्टोर करना, डिस्ट्रीब्यूशन और improve quality of prescribe medicine. अब लिमिटेड दवाइयां हो गई हैं जो कि प्रायोरिटी हेल्थ केयर के लिए चाहिए हमें, तो सब कुछ क्या हो रहा है, अच्छा हो रहा है। Cost effective use of health resources, अब एक लिस्ट बना दी गई है, उसका क्या होगा, कंपटीशन बढ़ेगा, प्लस साथ साथ में एक कॉस्ट इफेक्टिवनेस भी देखी जा रही है। चार हमारे पास केमिकल मौजूद हैं, यानी कि ड्रग्स मौजूद है, अलग अलग केमिकल, उसमें से जो सबसे सस्ता होगा और अच्छा होगा उसको हम लोग क्या करेंगे, प्रिफर करेंगे बनाने के लिए, जिससे कि लोगों को सस्ती दवाइयां मिले। तो इससे ये इसके इंपैक्ट पड़े, ठीक है ना। तो ये हमारा इंटरनेशनल लेवल पर बात चल रही है। ये कुछ जो बातें हैं एक, दो और तीन, ये बातें कॉमन रहेंगी इस इंटरनेशनल लेवल पे भी, यानी कि जो हमने यहाँ पे इंट्रोडक्शन कर रहे हैं यहाँ पे भी, और जो हम अभी अपना इंडिया का देखेंगे उसमें भी। क्लियर है बातें? तो ये कुछ हमने बात की इंटरनेशनल लेवल पे। अब हम बात कर लेते हैं अपनी इंडिया के लेवल पे। बात दिमाग में सेट हो गई होगी, ठीक है। जब वहां से बातें स्टार्ट हुई थी तब जाकर के इंडिया ने भी अपना बना लिया, ठीक है। तो national list of essential medicine NLEM, है ना, वहां पर क्या है, देखो ध्यान रखना बेटा, यहां पर है essential EML, essential medicine list EML है ना, ईएमएल है। अब ये नाम हमारी इंडिया में क्या चेंज हो गया बाद में जाकर के, NLEM, essential list of essential medicine, थोड़ा सा घुमा दिया, ठीक है। तो व्हाट इज NLEM? तो सेम चीज आएगा, as per the World Health Organization WHO के according, essential medicine are those that satisfy the priority health care need of the population. अगर डेफिनेशन आता है तो आप सीधा सीधा लिख के आ जाएंगे, ठीक है। ये किसके कंट्रोल में है? Ministry of Health and Family Welfare, उसके अंडर में है ये। Hence prepared and released the first national list of essential medicine of India in 1996। ये आपका एमसीक्यू हो जाएगा। पहली लिस्ट कब आई थी? 1996 में आई थी। उसमें कितनी दवाइयां थी? 279 मेडिसिन थी, ठीक है। The list is made with consideration to disease prevalence. वही बात है कि वाली कहानी आएगी, हम लिस्ट को हम लोग किस हिसाब से तैयार करते हैं, किस हिसाब से तैयार करते हैं, कौन सी डिजीज सबसे ज्यादा है, कौन सी दवाई ज्यादा इफेक्टिव है, कौन सेफ है, किसका कॉस्ट कम है, ठीक है। और ये जो दवाइयां होती हैं are intended to be available in adequate amount, ये हर समय एक पर्याप्त मात्रा में, इन अप्रोप्रिएट डोजेस फॉर्म, एक सही डोज में आ, और स्ट्रेंथ में विद एश्योर्ड क्वालिटी अवेलेबल होनी चाहिए, ठीक है। तो मैंने कहा ना, ये जो दो पॉइंट है, ये दो पॉइंट, ये दो पॉइंट, यही दो पॉइंट है, ये ज्यादा अच्छे रहेंगे, ये ऐसे और ऐसे लिखेंगे आप, तो ये दो पॉइंट है, ठीक है ना, ये तरीका सेम रहता है। फिर they should be available in such a way that an individual और कम्युनिटी कैन अफोर्ड, ये इस प्रकार से अवेलेबल होनी चाहिए कि एक इंसान या कोई कम्युनिटी उसे इजीली अफोर्ड कर सके, खरीद सके। बात समझ में आ गई? तो ये कुछ हमारी What is NLEM, ये समझ में आया क्या है, कौन कंट्रोल कर रहा है हमारी कंट्री में। आगे आ जाएं तो कहानी की शुरुआत करते हैं। India produce its national essential drug list, ध्यान रखना नेशनल एसेंशियल ड्रग लिस्ट, तो यहां पे हम कह सकते हैं NEDL इन 1996। सबसे पहले उसने कब प्रिपेयर किया? 1996 में हमारी कंट्री ने, and has revised it in 2011, 2011 में उसने उसको रिवाइज किया। एंड नाउ इन 2015, फिर उसने उसको 2015 में रिवाइज किया with the title national list of essential medicine. अब जब 2015 में उसने उसको रिवाइज किया है तब उसने उसको क्या टाइटल दे दिया है? National list of essential medicine. बात समझ में आई? यहां से इसका नाम बदल गया। The latest list include 376 medicine of which 20 are FDCs। जो लेटेस्ट लिस्ट है उसमें 376, मतलब कि जो अपना इसकी बात हो रही है किसकी, 2015 की। ये तो अब लेटेस्ट नहीं रह गई है, ठीक है, अब तो लेटेस्ट हमारी शायद 2022 की है। हाँ, 2022 में अब लेटेस्ट आ चुकी है। तो यानी कि हम लेटेस्ट नहीं बोलेंगे, यहाँ बोलेंगे in 2015 NLEM there are 376 medicine of which 20 are FDC। 20 कौन सी थी? फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन। उम्मीद है एफडीसी का फुल फॉर्म और मीनिंग पता होगा, फार्माकोलॉजी में हमने इसको अच्छे से समझा है, ठीक है। नाउ NLEM 215 वाज रिवाइज्ड, इसको भी रिवाइज किया गया and release the fifth list. पांचवी लिस्ट कब रिलीज की गई? सितंबर 2022 में, ठीक है। The NLEM specifies the level of health care, primary, secondary, tertiary, at which each drug is considered essential. तो ये बात बता दूं मैं, नेशनल लिस्ट में ना हम लोग दवाइयों को तीन कैटेगरी में रखते हैं। एक होती है हमारी प्राइमरी, एक होती है सेकेंडरी, एक होती है टर्सरी। प्राइमरी मतलब एक तरह से जनरल फिजिशियन जिन लोग दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं, जनरल फिजिशियन या जो डॉक्टर होते हैं, एमबीबीएस किए हुए डॉक्टर होते हैं, हम चले जाते हैं उनके पास। फिर आता है सेकेंडरी लेवल, जब हम किसी स्पेशलिस्ट के पास जाते हैं, हार्ट वाले के पास चले गए, न्यूरो वाले के पास चले गए, वो फिर जिन दवाइयों को इस्तेमाल करेगा जो कि इसेंशियल होंगी वो इस लिस्ट में आ जाएगा। फिर आता है टर्सरी लेवल, जब आप हॉस्पिटल में एडमिट हो गए हैं और वहां पर फिर जो बहुत बेसिक दवाइयां इस्तेमाल की जाती हैं, आपको वहां पर एक नहीं कई सारे डॉक्टर मिलकर के आपको ट्रीट कर रहे हैं, ठीक है। तो प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी तीन लेवल में इसको डिवाइड किया गया है। ये छोटी छोटी बातें बहुत मोटी मोटी बातें हैं, आपका एमसीक्यू में जब फंसेगा ना बेटा फिर दिक्कत कर जाएगा। तो बहुत बेसिक है, यहाँ पे कुछ छोड़नी नहीं है आपको। अब this is the important one, जब क्वेश्चन आएगा NLEM के ऊपर तो आपको स्टार्टिंग में थोड़ा इंट्रो देने के बाद और ये वाला पॉइंट डालना है, इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन भी आता है, criteria for inclusion of medicine in national list of essential medicine. क्या क्राइटेरिया है किसी दवाई को इस लिस्ट में इंक्लूड करने का? तो आओ देखें क्राइटेरिया, ऑलमोस्ट आप लोगों को पता चल चुका है क्राइटेरिया, पढ़ते हैं यहां पर। The medicine should be approved और लाइसेंस्ड इन इंडिया। ऑब्वियसली बात है, जो मेडिसिन इंडिया में अप्रूव्ड है वही इसमें इंक्लूड होगी। ऐसा नहीं कि कोई विदेशी दवा को हम इंक्लूड कर लें, वो है ही नहीं इंडिया में, तो उसे NLEM में डालने का मतलब क्या है? NLEM, NLEM यानी कि national list of essential medicine, ठीक है ना।
The medicine should be useful in disease, उस दवा को यूजफुल होना चाहिए डिजीज में, which is a public health problem in India, जो आमतौर पे पब्लिक के लिए क्या है, प्रॉब्लम बनी हुई बीमारी, उस वो दवा उसमें क्या होनी चाहिए, यूजफुल होनी चाहिए। The medicine should have proven efficacy, उसकी जो क्षमता है वो प्रूव्ड होनी चाहिए साइंटिफिकली, ठीक है। एंड सेफ्टी प्रोफाइल, और उसका जो सेफ्टी प्रोफाइल है, सेफ्टी प्रोफाइल का क्या मतलब है कि मान लो अचानक गलती से डॉक्टर ने कहा था एक गोली खाना, गलती से किसी ने दो गोलियां खा ली, तो ऐसा ना हो कि दो गोली खाने के बाद फिर बंदा निकल ही जाए <laughs> या कुछ ज्यादा दिक्कत आ जाए, है ना। तो सेफ्टी प्रोफाइल इसे कहते हैं। बात समझ में आ गई है कि एक लिमिट होनी चाहिए कि थोड़ा कम है तो कोई दिक्कत नहीं, ज्यादा होने पर यह नहीं कि थोड़ी सी भी ज्यादा हो जाए तो दिक्कत कर जाए शरीर में, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो उसका एफिकेसी और सेफ्टी प्रोफाइल देखी जाती है based on valid scientific evidence, valid scientific evidence. The medicine should be cost effective, मैंने कहा ना ये सारी बातें पढ़ चुके हैं हम लोग कहीं ना कहीं। The medicine should be aligned with the current treatment guideline, उम्मीद है ये बात आपको समझ, समझ में आती होगी। Treatment guideline for the disease, what are the treatment guidelines, यानी कि किसी डिजीज को ठीक करने के लिए एक गाइडलाइन होती है कि इसको आप कैसे ठीक करेंगे। बात समझ में आ रही है? एक नॉर्मल से केस बताऊं, जैसे सपोज टीबी का है कोई मरीज है, तो शुरुआत में उसका एक ज्यादा डोज दिया जाता है ना, कैसे डोज दी जाती है, एक हैवी डोज दी जाती है, कुछ दवाइयां ज्यादा होती हैं, फिर तीन चार महीने हो जाएंगे कुछ दवाइयां कम की जाती हैं। तो जो ट्रीटमेंट है ना, करंट ट्रीटमेंट, जो लेटेस्ट ट्रीटमेंट की गाइडलाइन चल रही है, उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग वो दवा सेट होनी चाहिए, मतलब उसमें आना चाहिए उसे। The medicine should be stable under the storage condition in India. India का जो क्लाइमेट कल्चर है वहां पर उन कंडीशन में उसको क्या होना है, स्टेबल होना है। स्टेबल से क्या मतलब है, छोटी सी बात बता दूं मैं, सबको पता है, हम सबको, एक गांव का आदमी जब दवा लेके जाता है तो गांव में वो ऐसे ही रख देता है, है ना, कूलर नहीं, फ्रिज नहीं, ये आम बेसिक व्यवस्थाएं नहीं होती हैं। तो ऐसी गर्मी में मान लो जुलाई का टाइम है, अगस्त का टाइम है, वो चिलचिलाती गर्मी है, मेडिसिन रखी है तो चालीस पैंतालीस टेम्परेचर पहुंच गया है, या धूप में वो लेके जा रहा पकड़ करके, तो मेडिसिन खराब ना हो जाए, ठीक है ना। तो हमारे जो, आ, कंडीशन है, स्टोरेज कंडीशन है इंडिया की, उसमें उसे फिट रहना चाहिए। When more than one medicine, अच्छा यहाँ पे ऐसा नहीं है कि उसे धूप में रख दो तो खराब नहीं होगा, मतलब दो चार घंटे की बात अलग है, अब वो परमानेंटली तुम छोड़ दो उसे धूप में या पानी में तो खराब तो हो ही जाएगा फिर, ठीक है। नॉर्मल केस की बात हो रही है, मतलब एक समझ जाओ, बात समझ गए जो मैं कहना चाह रहा हूँ। When more than one medicine is available, जब एक से ज्यादा मेडिसिन अवेलेबल है for the same therapeutic class, वही थेरेपेटिक क्लास है, है ना, जैसे कि हम देखा होगा जब हम क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो एक के अंदर ही कई सारी दवाइयां आ जाती हैं, ठीक है। तो एक से ज्यादा मेडिसिन जब अवेलेबल है, प्रीफरेबली हम किसको प्रीफर करेंगे, प्रीफरेबली वन मेडिकली बेस्ट, जो सबसे बेस्ट सूटेड मेडिसिन होगा ऑफ that class, उस क्लास में जो सबसे बेस्ट मेडिसिन होगी, to be included after due deliberation. Deliberation मतलब चर्चा करने के बाद, है ना, एक्सपर्ट लोग आपस में चर्चा करते हैं, तो उसको जब चर्चा कर लेंगे उसके बाद जो बेस्ट वाला होता है उसको इंक्लूड करेंगे। एंड केयरफुल एवोल्यूशन, उसको फिर ध्यान से जांच पड़ताल भी की जाती है ऑफ their relative safety.
बेस्ट है बट क्या सेफ और इफेक्टिव और कॉस्ट इफेक्टिव है, फिर उसका ये भी चेक किया जाता है। बात समझ में आ रही है? तो मेरे ख्याल से बातें दिमाग में सेट हो गई होंगी कि यार ये तो लिख लेंगे अब, है ना। Price of total treatment to be considered and not the unit price of a medicine. Medicine की सिंगल प्राइस नहीं देखी जाती, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कुछ मेडिसिन बहुत कॉस्टली होती है लेकिन वो दो चार ही दी, दी जाती हैं पूरे ट्रीटमेंट के दौरान, या स्टार्टिंग में दस पंद्रह दिन चली फिर बाद में सस्ती दवाइयाँ चलती हैं। तो इसलिए हम लोग पूरा ट्रीटमेंट का कोर्स देखते हैं, पूरा ट्रीटमेंट का प्राइस देखते हैं कि अगर ये ट्रीटमेंट इतना लंबा चल रहा है तो वो कितना महँगा पड़ेगा, ठीक है ना, उसके हिसाब से उसका प्राइस देखा जाता है। बात समझ में आ रही है? क्लियर है बातें? अब fixed dose combination are generally not included, आमतौर पर एफडीसी इंक्लूड नहीं करते हैं। ये बात हम लोग डिस्कस कर चुके हैं फार्माकोलॉजी में, काफी अच्छे से हम डिस्कस किया है। फिक्स्ड डोज का मतलब क्या होता है, मान लो दो मेडिसिन है, एक ए है और एक बी है, ठीक है। किसी को कोई प्रॉब्लम है, डॉक्टर ने ए और बी कहा खा लेना, इस उसने ए भी खाई बी भी खाई, अलग अलग खाई, लेकिन फिर हमने क्या किया, एक मेडिसिन बनाई जिसके अंदर ए और बी को दोनों को इंक्लूड एक साथ दिया। तो हमने क्या देखा, ए अकेला उतना इफेक्ट नहीं डाल पा रहा था, बी अकेला उतना इफेक्ट नहीं डाल पा रहा, लेकिन जब दोनों को कंबाइंड एक ही दवाई में मर्ज करके हमने खिला दी तो उसका इफेक्ट बढ़ गया। इसको कहते हैं फिक्स्ड डोज, है ना। जस्ट मैंने रिपीट कर दिया इसको। तो ये होगी मेरी फिक्स्ड डोज कॉम्बिनेशन एफडीसी, ठीक है। तो कह रहा है fixed dose combinations are generally not included, आमतौर पर इसको हम लोग इंक्लूड नहीं करते हैं अनलेस, तब तक the combination has unequivocally proven advantage, मतलब बिना किसी एक तरह से कह लो कि भेदभाव के या बिना किसी जरा से भी, आ, जैसे कहते हैं ना कि जरा से भी कंडीशंस के इक्विवोकली प्रूवन, उसका एडवांटेज प्रूव्ड होना चाहिए, ठीक है, बिना किसी साइड इफेक्ट के। ओवर इंडिविजुअल इंग्रेडिएंट, जो अलग-अलग इंग्रेडिएंट है कंबाइंड का जो इफेक्ट है वो अलग-अलग से ज्यादा अच्छा होना चाहिए, ठीक है। In terms of increasing efficacy, कैसा एडवांटेज, उसकी efficacy, adverse drug reaction and improving compliance, यानी कि कहीं ना कहीं हम ये देखते हैं कि अलग-अलग जितना इफेक्टिव है साथ में ज्यादा इफेक्टिव है, अलग-अलग ज्यादा मतलब अलग-अलग इनका साइड इफेक्ट ज्यादा हो सकता था, कंबाइंड में इनका एडवर्स इफेक्ट कम है और इंप्रूविंग कॉम्प्लायंस। कॉम्प्लायंस मतलब जब एक साथ है, जहां उसको दो दो दवाइयां खाना, एक ही दवाई खाई जा रही है तो आसान है उसके लिए। अब एक दवा खा के छुट्टी, अब दो दो खाने में लगता है यार दो मेडिसिन खानी है, तीन खानी है, एक ही खानी है, चलो अच्छी बात है। एक माइंड में भी आता है मैं एक ही मेडिसिन खा रहा हूं, ठीक है। तो इंप्रूविंग कॉम्प्लायंस, तो ये बात भी यहां पे ऐड कर दी गई। Drugs are specified by international proprietary name, यानी कि जेनरिक नेम और जेनरिक नेम, या जो इंटरनेशनल प्रोप्राइटरी नेम जो इसका जिक्र कर चुके हैं हम लोग फार्माकोलॉजी में, या तो इसके नाम से होगा या जेनरिक नेम के नाम से होगा, without reference to brand name and specific manufacturer. कोई भी स्पेसिफिक मैन्युफैक्चरर या ब्रांड नेम का नाम नहीं होगा वहां पे, ठीक है ना। तो ये सारी बातें हमारे पास किसमें आती हैं, क्राइटेरिया में आती हैं, जिसको कि हम लोग डालेंगे किसके अंदर, national list of essential medicine के अंदर। ये क्राइटेरिया जो पूरा करता है वो दवा ऐड हो जाती है। क्लियर है बातें? अब नेक्स्ट है, यहीं पे एक बात ऐड की गई है, उसको अलग से भी डाल दिया मैंने। The listing of medicine in national list of essential medicine is based according to the levels of health care. Health care के लेवल्स का भी हम लोगों ने कहीं ना कहीं पर डिस्कस किया है, कहाँ क्या मेरे को एग्जैक्ट ध्यान नहीं आ रहा है। प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी तीन लेवल होते हुए है ना, जो मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले। प्राइमरी मतलब एक जनरल फिजिशियन है, सेकेंडरी मतलब जब आप किसी स्पेशलिस्ट को दिखा रहे हैं, और टर्सरी मतलब जब आपके ऊपर एक तरह से तीन चार स्पेशलिस्ट मिलकर काम कर रहे हैं, आपको पेट की प्रॉब्लम है, सर की प्रॉब्लम है, नाक की प्रॉब्लम है, और सब लोग मिलकर काम कर रहे हैं, तो फिर हो जाता है क्या, टर्सरी लेवल पहुँच जाता है, यानी कि आप हॉस्पिटल में एडमिट हैं, ठीक है। बिकॉज द ट्रीटमेंट फैसिलिटी, क्यों ऐसा किया गया है, उसका रीजन ये है, जो ट्रीटमेंट फैसिलिटी होती है, ठीक है, जो ट्रीटमेंट दी जाती है, ट्रीटमेंट फैसिलिटी होती है, ट्रेनिंग होती है, एक्सपीरियंस होता है, availability of health care personnel होते हैं, डिफरेंट एट दिस लेवल। हर किसी लेवल पे आपको जो ट्रीटमेंट की फैसिलिटी अलग मिलेगी, हर किसी लेवल पे ट्रेनिंग, जो लोग ट्रेन होकर आते हैं हर किसी लेवल के अलग होते हैं, है ना। एक एमबीबीएस और एक जो एक्सपर्ट होगा, है ना, न्यूरो होगा, कार्डियो होगा, दोनों में अंतर आ जाएगा। एक्सपीरियंस दोनों का अलग होता है। Availability of health care personnel, हर किसी लेवल पे जो हेल्थ केयर पर्सनल होते हैं ना वो अलग अलग होते हैं। एक नॉर्मल एमबीबीएस, उसके साथ एक आध जो होते हैं असिस्टेंट हो सकते हैं, लेकिन एक स्पेशलिस्ट होगा या टर्सरी लेवल पे हॉस्पिटल पे चले जाओगे तो वहां पे नर्सेस और वार्ड बॉयज हर तरह के लोग मिलेंगे आपको, ठीक है। तो क्या किया गया है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्सरी, आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है, लिस्ट में दवाइयों को तीन कैटेगरी में तोड़ा गया है, ठीक है। आगे आते हैं, क्या क्राइटेरिया है दवा को इस लिस्ट से निकालने का। हर बार अपडेट होता है ना, कुछ ऐड की जाती है, कुछ निकाली जाती है, ठीक है। तो ऐड करने का क्राइटेरिया देख लिया और डिलीट करने का, again this is important one. अगर क्वेश्चन आता है तो ये आपको ऐड करने का क्राइटेरिया और डिलीट करने का क्राइटेरिया क्वेश्चन के आंसर में मेंशन करना है। The medicine has been banned in India, अगर किसी मेडिसिन को बैंड कर दिया गया है तो उसको इस लिस्ट से हटा दिया जाएगा, ठीक है। There are reports of concerns on the safety profile of medicine, ठीक है। मेडिसिन की सेफ्टी प्रोफाइल अभी बताया था मैंने, सेफ्टी प्रोफाइल, प्रोफाइल को लेकर के क्या आ गई है, कोई रिपोर्ट आ गई है कि भाई ये दिक्कत कर रही है, ये अब सेफ नहीं रह गई है खाना, ठीक है। अब मेडिसिन विद बेटर एफिकेसी और favourable safety profile and better cost effective is now available. अब कोई ऐसी मेडिसिन अवेलेबल है पुरानी मेडिसिन के कंपैरिजन में जो उसकी एफिकेसी ज्यादा अच्छी है, जिसका, अ, सेफ्टी प्रोफाइल ज्यादा अच्छा है, जो बेटर कॉस्ट इफेक्टिव है, तो हम पुरानी वाली को हटा करके इस नई वाली को ऐड कर लेते हैं, ठीक है। The disease burden for which a medicine is indicated is no longer in national health concern in India. Disease burden मतलब कोई बीमारी थी जो कि बोझ बनी हुई थी, है ना, पूरी फैली हुई थी पूरी तरीके से, for which a medicine is indicated, और इस बीमारी की वजह से कोई मेडिसिन लिस्ट में लिस्ट की गई थी, लेकिन अब वो नो लॉन्गर, अब वो बीमारी लगभग खत्म हो गई है, ना के बराबर रह गई है, अब वो हेल्थ कंसर्न नहीं रह गई है इंडिया के लिए, तो हम उसको मेडिसिन को फिर हटा देंगे, अब उसकी जरूरत नहीं हमको।
In case of anti microbials, अगर एंटी माइक्रोबियल्स की बात करें, if the pattern has rendered a medicine ineffective in Indian context, ठीक है ना, कोई मेडिसिन क्या हो गई है, इनइफेक्टिव हो गई है, किसी मेडिसिन के लिए क्या हो गई है, बैक्टीरिया ने रेजिस्टेंस क्रिएट कर लिया है, ठीक है, अब वो काम नहीं कर रही मेडिसिन पूरी तरीके से जितना अच्छे से पहले कार काम कर रही थी, तो उस मेडिसिन को भी हम यहाँ से डिलिस्ट कर देंगे, हटा देंगे। बात क्लियर हो गई, समझ में आ रही है? Criteria for deletion, criteria for addition, ये दोनों बातें आपको ऐड करनी है। तो अब हम बात करें what is the purpose of NLEM, ठीक है, पर्पस कहीं ना कहीं यहाँ पे उम्मीद है खुद से भी बना करके आप लोग लिख सकते हैं, बट फिर भी क्या पॉइंट लिखने रहेंगे एक बार हम उसको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। Guide safe and effective treatment of priority disease condition, obviously बात है, लिस्ट होती है तो हमको दिखता है कि हाँ ये ये दवाइयां हैं, ठीक है, ये दवाइयां हमको प्रायोरिटी पर रखनी है क्योंकि ये सेफ भी है, इफेक्ट, देखो तीन चार चीजें आती हैं, सेफ भी है, इफेक्टिव भी है, रैशनल भी है, ठीक है, और सस्ती, भले एक बार को सस्ती ना देखे कोई डॉक्टर, लेकिन सेफ और इफेक्टिव तो देखेगा ही, ठीक है। तो guide safe and effective treatment, तो ये जो लिस्ट है ये बताती है कि ये दवाई इस ट्रीटमेंट के लिए सबसे ज्यादा सेफ और इफेक्टिव है, ठीक है। Promote the rational use of medicine, कहीं ना कहीं रैशनल यूज ऑफ मेडिसिन का प्रमोशन हो जाता है क्योंकि वही दवाइयां दी जा रही हैं जो तार्किक हैं, तार्किक तौर पे यहां पर ऐड की गई हैं। Optimize the available health resources of a country, जो हेल्थ रिसोर्सेज है कंट्री के उसको ऑप्टिमाइज करती है, ठीक है। Maximum use of right medicine at right time हो पा रहा है तो उसको ऑप्टिमाइज कर रही है। Identify the must know domain for the teaching and training of health care professional. Must know domain, क्या पढ़ाना है और किस चीज के लिए ट्रेनिंग दे रही है हेल्थ केयर प्रोफेशनल को, मस्ट नो डोमेन, उसको हम आइडेंटिफाई कर पाते हैं NLEM से कि भाई ये दवाइयां हैं, इनको लेकर के पढ़ाई की कराई जाएगी तुमको। बात समझ में आई, ठीक है। अब NLEM एक गाइडिंग डॉक्यूमेंट, कहीं ना कहीं ये गाइडिंग डॉक्यूमेंट भी है, कुछ डॉक्यूमेंट्स तैयार करने में भी हेल्प करती है। किस प्रकार के document? State government to prepare their list of essential medicine. जब स्टेट गवर्नमेंट अपनी, अ, स्टेट लेवल की लिस्ट तैयार करती है, क्योंकि हर स्टेट में डिजीज का थोड़ा अलग-अलग रहता है, किसी स्टेट में कोई बीमारी फैल रही है, किसी स्टेट में कोई बीमारी फैल रही है, तो वो इस नेशनल लिस्ट को देख करके अपनी लिस्ट तैयार करता है। Procurement and supply of medicine in the public sector, public sector में, ठीक है, जो दवाइयों को लाना है और सप्लाई करनी है वो इस लिस्ट को देख करके की जाती है। Reimbursement of cost of medicine by organisation to its employ, ठीक है ना, रीइंबर्समेंट में होता है मतलब cost of medicine by organisation to its employ. कोई ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, और उसके जो एम्प्लॉयज हैं उनके ऊपर जो एक तरह से दवाइयों का खर्चा हो रहा है, उसको, उस खर्चे को क्या करना है, एक तरह से रिम्बर्स करना है, है ना, जो खर्चा हुआ है लौटाना है, तो क्या खर्चा रहेगा, क्या उसे रीइंबर्स जिसे कहते हैं वापस करना। तो reimbursement of cost of medicine, जो मेडिसिन कॉस्ट पड़ी है उसे रीइंबर्स करना है बाय ऑर्गेनाइजेशंस, ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा टू इट्स एम्प्लॉय, अपने एम्प्लॉय के लिए, ठीक है। तो वो लिस्ट को देख करके जो प्राइस वगैरह है वो सारा होता है। रीइंबर्समेंट बाय इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है, इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा जो क्लेम रहता है, रिइंबर्समेंट रहता है, वो अपना करती हैं फिर। ठीक है, तो इस लिस्ट को देख कर ही वो क्या करती हैं, रिइंबर्समेंट करती हैं। क्लियर है बातें? अब थोड़ा सा हम यहाँ बात कर लें, लगभग बातें सारी क्लियर हो गई हैं, हिस्ट्री भी हमने कहीं ना कहीं देख ही ली है, थोड़ा बातें और करेंगे हम यहाँ पर। अब लेट कि क्या हुआ, डायरेक्ट हम यहाँ से ही बातें लिख सकते हैं। ठीक है, फर्स्ट कब आई थी लिस्ट? 1996 में, रिवाइज कब हुई? 2003 में। ठीक है, उसके बाद हम बात करते हैं 2003 के बाद फिर 2011 में आते हैं, जहां पे टोटल ड्रग्स कितने थे? 348 ड्रग्स थे, 47 ऐड किए गए थे, 43 डिलीट कर दिए गए थे। ठीक है, अब मेडिसिन डिलीटेड फ्रॉम 2003, 2003 में से कौन सी लिस्ट डिलीट की गई थी? 47 ड्रग्स, एग्जांपल एसिनो एसिनोकौमारोल, एमिनोफाइलिन, बेंजो, बेंजाइल पेनिसिलिन, याद रहे तो एक दो लिख देना, अदरवाइज कोई बात नहीं। मेडिसिन एडेड है ना, इसके बाद जो ऐड की गई 2011 में वो 43 ड्रग्स थी। कौन कौन सी है? 25% डेक्सट्रोज, एलोप्यूरिनॉल, ठीक है, amoxicillin plus clavulanic acid, atorvastatin extra. तो ये कुछ बातें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फिर आता है 2015, यहाँ पे ड्रग्स कितनी होगी? 376। ये आपका बेटा एमसीक्यू रहेगा, 2015 इंपॉर्टेंट भी है कहीं ना कहीं। यहाँ 106 ऐड की गई थी, 70 हटाई गई थी। ठीक है, ड्रग को कैटेगराइज कर दिया गया था केयर और डिजीज बर्डन के हिसाब से, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी। तो प्राइमरी में रखी गई थी 206, सेकेंडरी में रखी गई थी 115 और टर्सरी में रखी गई थी 79। फिर आती है हमारे पास नेशनल लिस्ट ऑफ मेडिसिन 2022। ठीक है, यहां पर 384 ड्रग्स थी, 34 ऐड की गई थी, 26 डिलीट कर दी गई थी। ठीक है, तो कहीं ना कहीं एक छोटी सी हिस्ट्री आपको सपोर्ट करेगी जब आप आंसर लिखेंगे, पता होना चाहिए। फिर हम बात करें कि आखिरकार क्या क्राइटेरिया है, किस तरीके से आ, हम मेडिसिन को जोड़ते हैं, हटाते हैं। क्राइटेरिया तो मेडिसिन के लिए सेट हो गया, बट प्रोसेस क्या अपनाते हैं, प्रोसेस क्या रहती है, जिस लिस्ट को हमें रिवाइज करना है वो लिस्ट ले लेते हैं। उस फिर क्या होता है, डेलिब्रेशन। डेलिब्रेशन मतलब चर्चा होती है, डिस्कशन होता है ऑन एविडेंस बेस्ड क्राइटेरिया। जो मेडिसिन हमें ऐड करनी है या डिलीट करनी है उनके ऊपर क्या है, जैसे मतलब पूरे है ना रिसर्च होती रहती है, आते रहते हैं डॉक्यूमेंट्स की ये मेडिसिन अब खराब है, इसके ये साइड इफेक्ट हैं, ये नई मेडिसिन आ गई है, वो सारी चीजों को लेकर के क्या होता है, डेलिब्रेशन, यानी कि डिस्कशन हो रहा है for addition and deletion of medicine from national list of essential medicine. किसके द्वारा ये चर्चा या डिस्कशन हो रहा है, कंसल्टेशन मीटिंग होती है विद एक्सपर्ट्स के साथ। ठीक है, फिर जब वो डिस्कस कर लेते हैं कि हाँ भाई ये ये मेडिसिन हम ऐड करना चाहते हैं, ये हटा सकते हैं, फिर finally therapeutic area wise group discussion होता है। अच्छा ये मेडिसिन इस वाले हार्ट के लिए थी ना, तो हार्ट वालों को दे दो, वो डिस्कस करेंगे। ये वाली मेडिसिन ब्रेन वालों के लिए थी ना, ब्रेन वालों को दे दो, वो डिस्कस करेंगे। तो therapeutic area wise discussion start हो जाता है, जिसके अंदर क्या कौन कौन होते हैं, क्लिनिशियन होते हैं, फार्माकोलॉजिस्ट होते हैं, फार्मासिस्ट होते हैं, साइंटिस्ट होते हैं, रेगुलेटर्स होते हैं। ये लोग मिलकर फाइनली क्या करते हैं, फिर जो मेडिसिन सिलेक्ट ये लोग करते हैं, ये लोग डिस्कशन करते हैं, फाइनली फिर अप्रूवल होता है और फिर चेंजेस आ जाते हैं। ठीक है, अब उस चेंजेस को लेकर के यहां पर कुछ बातें हैं जो हमको याद रखनी है। क्या बातें हैं?
The government of India has constituted a core committee, ध्यान रखेंगे, मैंने इसलिए अंडरलाइन किया है, एक कोर कमेटी बनाई थी under the chairmanship of doctor V M Katoch, the then उस समय के सेक्रेटरी, द देन मतलब उस समय के secretary department of health research and director general, ठीक है, उस समय के सेक्रेटरी थे इस डिपार्टमेंट के, ICMR ministry of health and family welfare for review, review करने के लिए इनको बनाया गया था। अब ये डिपार्टमेंट याद रखो ना रखो, कोई बात नहीं, नाम याद रखेंगे, और कोर कमेटी बनाई थी, ठीक है। And revising the national list of essential medicine 2011, तो 2011 को चेंज करने के लिए, रिवाइज करने के लिए कोर कमेटी बनाई गई थी। द कोर कमेटी सिंस उस समय सबमिट किया अपनी report and the government of India accepted, उसने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्सेप्ट किया द रिकमेंडेशंस, जो उसने रिकमेंडेशन किया था, and adopted the national list of essential medicine 2015 along with the other recommendations, और फाइनली हमारी 2015 बन गई। यानी कि 2011 में कोर कमेटी बनी थी, उसके चेयरमैन ये थे, इतनी बात याद रखेंगे, ठीक है। 2015 बन गई। अब जब 2015 बन गई, फिर यहां पे कुछ बातें हैं, ध्यान रखना, क्यों मैं बात बोल रहा हूं मैं, 2011 को रिवाइज करने के लिए बनी थी कोर कमेटी, ठीक है। ये सब क्वेश्चंस हैं। इन ऑर्डर टू रिवाइज 2015, जो 2015 की national list of essential medicine थी, उसको रिवाइज करने के लिए ministry of health and family welfare ने क्या बनाया, standing national committee of medicine, ठीक है ना, एस एन सी एम, ये फुल फॉर्म्स वगैरह आते हैं, ये कहां था, क्या काम है इसका वगैरह वगैरह इस टाइप से, ठीक है। Under the chairmanship of professor Balram Bhargava, ये उस समय के सेक्रेटरी थे department of health and research के, एंड डायरेक्टर जनरल थे Indian council of medical research ICMR, ठीक है। एंड एक तो ये थे प्रोफेसर बलराम, ये कौन थे, चेयरमैन, और वाई के गुप्ता, ठीक है, ये क्या बने, वाइस चेयरमैन। इनका क्या पोस्ट था, फॉर्मली हेड, ये क्या थे, हेड थे डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोलॉजी के, all India institute of medical science, AIIMS के अंदर डिपार्टमेंट ऑफ फार्माकोलॉजी के क्या थे, ये हेड थे, इनको वाइस चेयरमैन बनाया गया। Standing national committee of medicine, याद रखेंगे इस चीज को, ये कमेटी बनाई गई थी। इन्होंने फिर पूरी चर्चा करी, ठीक है। इन्होंने अपनी फाइनल रिपोर्ट कब दे दी, 10/9/2022 को। The government of India has accepted, उसने उसको एक्सेप्ट किया, उनके रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया, ठीक है, और नेशनल लिस्ट 2022 रिलीज कर दी। बिकेम ऑपरेशनल वाइड नोटिफिकेशन, एक नोटिफिकेशन आया 13/9/2022 को और वहां से वो ऑपरेशनल हो गई। The current national list of essential medicine 2022 contain 384, ये आपका एमसीक्यू है, मेडिसिन, ठीक है। आज के दौर कितना है, 384 मेडिसिन है। NLEM 2022 also mention 4 drugs, ये बात ध्यान रखेंगे, 2022 में 4 ड्रग्स ऐसे भी थे जो कि पेटेंटेड थे, नॉर्मली होते नहीं है क्योंकि मजबूरी से रखना, ड्रग अच्छे थे, ये पेटेंटेड है ये, जो कौन कौन है, बीडाक्यूलिन, डेलामेनिड, डोल्यूटिग्रावीर एंड डेक्लाटासावीर, ठीक है, नाम थोड़े से अजीब गरीब है। चार पेटेंट ड्रग भी इसके अंदर इंक्लूड की गए, बस ज्यादा नहीं, ठीक है। फिर नेशनल लिस्ट में क्या चौंतीस मेडिसिन ऐड की गई और छब्बीस मेडिसिन डिलीट कर दी गई थी दो हज़ार पंद्रह से, ठीक है ना, यानी दो हज़ार बाईस को बनाने के लिए चौंतीस नई ऐड की गई हैं और छब्बीस डिलीट कर दी गई। तो list of remove medicine from removed यहां होना चाहिए फ्रॉम दो हज़ार पंद्रह, ठीक है। दो हज़ार बाईस को आने के लिए दो हज़ार पंद्रह में से डिलीट करेंगे ना, तो ये कुछ मेडिसिन के नाम दे दिया मैंने, एटिनोलॉल, ब्लीचिंग पाउडर, सेट्रीमाइड, दो चार याद कर लेंगे, सारी नहीं, मैंने पूरी लिस्ट दे दी है, जिसको पूरी लिस्ट पढ़नी वो पढ़े अपना। इसी तरीके से लिस्ट ऑफ मेडिसिन एडेड जो ऐड की गई दो हज़ार बाईस में, वो टोटल चौबीस थी, यहां पे भी लिस्ट दे दी मैंने। अमिकासिन है, बहुत सिंपल सिंपल है, ठीक है, डेक्लाटासावीर है, ठीक है, मिप्रियोसिन है, मॉन्टील्यूकास्ट है, जो आपको पढ़ेंगे पूरा, जो आपको इजीली याद हो जाए, तीन चार वो एग्जाम्पल आप याद कर लेंगे। बात समझ में आ गई, ठीक है। फिर यहां पर एक बात बोली जा रही है कि जो दो हज़ार बाईस की जो लिस्ट आई है इसमें the medicine have been categorised into twenty seven therapeutic categories, ये याद रखेंगे सत्ताईस कैटेगरी में तोड़ा गया है जो पूरी मेडिसिन है उनको। ऑब्वियसली बात है हर किसी के हिसाब से, जैसे कि पहली जो सेक्शन है यानी कि पहली कैटेगरी है उसमें क्या एनेस्थीसिया को रखा गया है, दूसरी में एनाल्जेसिक, एंटीपायरेटिक इनको रखा गया है, इस तरीके से पूरी एंटी एलर्जिक को रखा गया है। फिर छह एक और कैटेगरी छह वाली उसमें एंटी इन्फेक्टिव को रखा गया है। तो दो तीन बता करके एटसेट्रा कर देंगे, ठीक है, सारी याद करने की जरूरत नहीं है। तो सत्ताईस कैटेगरी ये याद रखना है, टोटल कैटेगरी कितनी है सत्ताईस। बात समझ में आ रही है, सत्ताईस कैटेगरी ये हो जाएंगी हमारे पास। उसके बाद अगर हम बात करें कुछ नहीं, उसका फिर कुछ बचा ही नहीं है। फिर यहां पे मैंने क्या दे दिया बेटा, थ्री एट्टी फोर मेडिसिन की लिस्ट दे दी है, जो याद करने मत बैठ जाना, पहले बता रहा हूं मैं, ठीक है। जस्ट मैंने दिखाने के लिए कि लिस्ट के अंदर कौन कौन सी मेडिसिन है वो सारी लिस्ट मैंने यहां पे बना करके, ठीक है, लिख दी है, नोट्स में मिल जाएंगे आप लोगों को पूरी थ्री एट्टी फोर, ठीक है, लिस्ट है, अल्फाबेटिकल वाइज लिख दिया मैंने यहाँ पर, और ये लेक्चर हमारा खत्म हो जाता है, ठीक है। तो national list of essential medicine यही था, इसी में थोड़ी बातें ऑलमोस्ट काफी हद तक चीजें आप जानते हैं इसके बारे में, थोड़े बहुत आपको याद करना है, ठीक है, ज्यादा याद करना नहीं है। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है ना। कोई डाउट होगा लेक्चर को लेकर के तो मुझे कॉल कर लेंगे, ठीक है। हमारे साथ लाइव जुड़ना चाहते हैं तो Mind Nurture जो ऐप है उससे जुड़े, फीस मात्र ग्यारह सौ रुपये है, और सबसे जरूरी चीज रिवाइज करना है, पढ़ते रहना है, ठीक है ना। Okay, all the best.